नमस्ते, Practical Guru चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आज आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ FLASHBACK ARRESTOR के बारे में। ये काफ़ी अच्छा रहता है और जो वेल्ड, GAS WELDING रहती है उस पर लगाया जाता है। बहुत सारे लोग रहते हैं ना, इस FLASHBACK ARRESTOR को नहीं लगाते हैं, जिसकी वजह से बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। तो इस FLASHBACK ARRESTOR को लगाकर दुर्घटना से बचा जा सकता है। ये FLASHBACK ARRESTOR रहता है ना, ये रेगुलेटर और टॉर्च के बीच में लगा दिया जाता है, पाइप के बीच में। ये दो रहते हैं FLASHBACK ARRESTOR, एक रहता है ऑक्सीजन के लिए लिए रहता है और दूसरा रहता है आपका फ्यूल गैस के लिए। तो दो FLASHBACK ARRESTOR लगा दिया जाता है। ये किस तरीके से काम करते हैं मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देता हूँ। इससे लगाने से कभी भी आग नहीं लगेगी और एक टॉर्च रहती है उसके पास में लगा दिया जाता है। ये टॉर्च के पास में भी लगाते हैं और रेगुलेटर के पास में भी लगाते हैं। दो FLASHBACK ARRESTOR लगाते हैं, इनसे काफ़ी फ़ायदा होता है। तो मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ। इन FLASHBACK ARRESTOR के अंदर चार एलिमेंट होते हैं। पहला रहता है नॉन रिटर्न वाल्व, यानी ये एक ही डायरेक्शन में जो ऑक्सीजन या फ्यूल गैस को जाने देता है और दूसरी डायरेक्शन में इसको वापस आने नहीं देता है, यानी नॉन रिटर्न वाल्व इसके अंदर रहता है। दूसरा रहता है pressure sensitive cut off valve, जो एक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा ये ऑटोमेटिक कट ऑफ हो जाता है। तीसरा रहता है टेम्परेचर कट ऑफ वाल्व। ये टेम्परेचर कट ऑफ वाल्व क्या रहता है, जैसे ही बार बार बैक फायर आता है, इसके अंदर से बार बार बैक फायर आता है, उसकी वजह से क्या रहता है, ये एक 90 डिग्री का टेम्परेचर 96 डिग्री जैसे ही टेम्परेचर होता है तो ये परमानेंट बंद कर देता है, जिसकी वजह से आग लगना बंद हो जाता है। और चौथा रहता है आपका फ्लेम क्वीन चार्ज, यानी इसके अंदर यदि आग लग रही तो वो आग को इसके अंदर जाने नहीं देता है। तो अलग-अलग टाइप के ये फिर ये ARRESTOR लगा दिए जाते हैं। इसमें चार एलिमेंट होता है, जो जैसा आप मैं, मैंने आपको बताया। ये आप इस तरीके के FLASHBACK ARRESTOR लगाओगे तो काफ़ी फ़ायदा रहेगा। तो आप जब भी FLASHBACK ARRESTOR लगा तो अच्छी कंपनी का लगाना चाहिए। तो जो हमारे पास जो कंपनी का है, ई सब कंपनी है, इसका FLASHBACK ARRESTOR है। तो आप इस तरीके के FLASHBACK ARRESTOR को लगाओगे तो कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और बहुत बड़ी दुर्घटना से भी बचा जा सकता है। तो इस तरीके का FLASHBACK ARRESTOR आप लगाइए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो thank you for watching this video. मैं Prakash Kumar Saini, thank you.